Hello guys, welcome to Bhalothia Online Classes. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में जो SSC chsl का exam जो 14 october 2020 जो को जो कंडक्ट हुआ है उसमें जो सेकंड शिफ्ट में जीके व जीएस के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चनों पे हम डिस्कस करेंगे। तो चलो देखते हैं कि आज के इस question paper में कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। आज का हमारा यहाँ पे पहला क्वेश्चन है कि भारत रत्न से सम्मानित प्रथम विदेशी कौन था? तो भारत रत्न से सम्मानित होने वाले प्रथम विदेशी कौन था? खान गफ्फूर अब्दुल गफ्फार खान। खान अब्दुल गफ्फार खान को फ्रंटियर गांधी के रूप में भी जाना जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसे भारत रत्न से क्यों सम्मानित किया गया था? क्योंकि 1987 में जो स्वतंत्रता संग्राम में इनके योगदान के लिए इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि ज्योति तीव्रता यानी लुमिनस इंटेंसिटी का एसआई इकाई क्या है? तो ज्योति तीव्रता की जो एसआई यूनिट है वो क्या होती है? कैंडेला। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कैंडेला। और इसको किससे डिनोट करते हैं? सीडी से डिनोट करते हैं। उसी प्रकार वेरी इंपॉर्टेंट आगे होने वाली exam में पूछ सकते हैं कि विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? एम्पियर होता है, इसे ए से डिनोट करते हैं। ताप का एसआई मात्रक केल्विन होता है, इसे के से डिनोट करते हैं। लंबाई का एसआई मात्रक मीटर होता है, इसे एम से डिनोट करते हैं। उसी प्रकार बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है, आवृत्ति का एसआई मात्रक हर्ट्ज होता है, दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? पास्कल होता है। शक्ति का एसआई मात्रक वोट होता है और कार्य और ऊर्जा दोनों का एसआई मात्रक क्या होता है? जूल होता है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एटीपी यानी कि एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल्स में award player of the year 2019 किसे दिया गया है? तो एटीपी का जो award player of the year किसे दिया गया था? आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राफेल नडाल। और ये कहाँ के टेनिस प्लेयर हैं? स्पेन के। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि 2019 का स्प्रिंट ऑफ क्रिकेट अवार्ड किसे मिला है? तो किसे मिला? आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विराट कोहली। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि यशस्विनी योजना के तहत, कौन सी योजना के तहत? यशस्विनी योजना के तहत गोवा राज्य सरकार महिला स्वयं सहायता समूह को कितने रुपए तक का ब्याज मुक्त ऋण कर, प्रदान करेगी? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 5 लाख रुपए। और इसका मुख्य यशस्विनी योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? महिला उद्यमियों को क्या करना है? समर्थन करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि अकबरनामा पुस्तक के लेखक कौन है? तो अकबरनामा पुस्तक के लेखक आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अबुल फजल। और ये अकबर के नवरत्नों में से एक थे। और ये जो अकबरनामा वो कौन सी भाषा में लिखी गई है? तो ये फारसी भाषा में लिखी गई है। आगे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और यह अकबर की क्या थी? अकबरनामा जीवनी थी और इसे आइन ए अकबरी भी कहते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि टेराकोटा के प्रसिद्ध विष्णु मंदिर कहाँ पे है? तो टेराकोटा का जो प्रसिद्ध विष्णु मंदिर है वो कहाँ पे है? पश्चिमी बंगाल में है। कहाँ पे? विष्णुपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि यूआरएल की फुल फॉर्म क्या है? तो यूआरएल की फुल फॉर्म क्या होती है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। और एक एच टी टी पी की फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है, तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि कंप्यूटर से देखो काफी क्वेश्चन पूछे गए हैं। एक नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा कि मोडेम का क्या क्या काम करता है? तो मोडेम क्या करता है? कंप्यूटर को टेलीफोन लाइन के द्वारा किसी अन्य कंप्यूटर को सूचना भेजने व लेने में क्या करता है? मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि बयालीसवें संविधान संशोधन में प्रस्तावना में कौन से नए शब्द जोड़े गए हैं? तो जो बयालीसवें संविधान संशोधन है इसके द्वारा तीन नए शब्द जोड़े गए थे। तो कौन कौन से? धर्मनिरपेक्ष, समाजवाद और अखंडता। और बयालीसवें संविधान संशोधन को क्या कहा जाता है? लघु संविधान भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि चिकनकारी कढ़ाई कला कहाँ की प्रसिद्ध है? तो चिकनकारी जो कढ़ाई कला है वो कहाँ की प्रसिद्ध है? आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लखनऊ, उत्तर प्रदेश की। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि मनाली को मनाली को लेह से कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रोहतांग दर्रा। अब देखो जो दर्रे होते हैं वो क्या होते हैं? किसी पर्वत या पहाड़ी में स्थित उसका निचला भाग क्या कहलाता है? ये भाग क्या कहलाता है? दर्रा कहलाता है। और मनाली को लेह से कौन सा दर्रा जोड़ता है? रोहतांग दर्रा। कुछ इंपॉर्टेंट है जैसे नाथुला दर्रा कहाँ पे स्थित है? सिक्किम में स्थित है। सिपकिला दर्रा कहाँ पे स्थित है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन काकोरी कांड में शामिल नहीं था? तो वहां पे भगत सिंह ऑप्शन में था, तो भगत सिंह काकोरी कांड में शामिल नहीं थे। अब देखो ये काकोरी कांड कब हुआ था? तो 9 अगस्त 1925 को ये कांड हुआ था। इसमें क्या हुआ था? लखनऊ पैसेंजर ट्रेन को की ट्रेन की चैन खींच ली गई, रोककर ट्रेन चैन खींचकर रोक लिया गया था और इसमें से सरकारी खजाना को लूट लिया गया था। और इसमें कौन कौन शामिल थे?
राजेंद्र नाथ लाहौरी जो मुख्य भूमिका थी इनकी, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां और चंद्रशेखर आजाद ये शामिल थे और भगत सिंह इनमें काकोरी कांड में शामिल नहीं था। और ये कब हुआ था? 9 अगस्त 1925 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईसीसी टी ट्वेंटी की रैंकिंग में जनवरी 2020 तक किस देश की टीम टॉप पे थी? तो टी ट्वेंटी की 2020 तक कौन सी देश की टीम टॉप पे थी? आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया। सेकंड पे कौन था? इंग्लैंड। और थर्ड पे क्या था? भारत। और ओडीआई में फर्स्ट पे इंग्लैंड था और सेकंड पे क्या था? भारत। और टेस्ट मैच में फर्स्ट पे तो क्या, क्या था? ऑस्ट्रेलिया, सेकंड पे न्यूजीलैंड था और थर्ड पे क्या है? भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था न्यूट्रॉन के खोजकर्ता कौन है? वे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप सभी एग्जामों में मोस्टली पूछा जाता है। तो न्यूट्रॉन के खोजकर्ता कौन है? जेम्स चैडविक। और इस पे आवेश नहीं होता है। इलेक्ट अब देखो आपसे आगे होने वाले exam में पूछ सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता कौन है, तो इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता कौन है? जे जे थॉम्सन। और इलेक्ट्रॉन पे जो आवेश होता है वो कैसा होता है? ऋणावेश होता है, यानी कि नेगेटिव चार्ज होता है। और जो प्रोटॉन होता है, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। तो प्रोटॉन की खोज किसने की थी? गोल्डस्टीन ने की थी। और प्रोटॉन पे जो आवेश होता है वो क्या होता है? धनावेश होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? तो राज्यसभा में कितने सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है? 12 सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। टोटल सदस्यों की संख्या, वर्तमान में टोटल सदस्यों की संख्या कितनी है राज्यसभा में? 245 है। और 245 में 12 सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है और 233 सदस्य अधिकतम चुने जाते हैं। Thank you guys.